The speed of a boat in still water is 12 kilometre per hour. शांत जल में नाव की जो चाल है 12 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। और कहता है going down stream it moves at the rate of 19 kilometre per hour. Down stream में जो चाल है 19 किलोमीटर पर आवर है, और आपसे पूछा the speed of the boat against the stream is, तो बताइए अपस्ट्रीम में चाल क्या होगी, ठीक है। लैंग्वेज समझनी है थोड़ी, ठीक है। तो आ, शांत जल में चाल 12 है, 12 है, ठीक है, और डाउन स्ट्रीम में 19 है। अब 12 में क्या प्लस किया गया कि 19 हो गई चाल, इसका मतलब 7 किलोमीटर। ये क्या है, धारा की चाल है, ठीक है। अब ये पूछता है अपस्ट्रीम में क्या होगा। अब 12 किलोमीटर पर आवर की गति से बोट जो है ऊपर की तरफ जाएगी और 7 किलोमीटर पर आवर की गति से धारा उसको नीचे की तरफ धकेलेगी। उस कंडीशन में अपस्ट्रीम में क्या चाल रही होगी, 5 किलोमीटर पर आवर। देखना जरा 5 आ रहा है क्या, देखो भाई क्या है आंसर, 15 आ रहा है। चलो बेटी करते हैं हम लोग। देखो आ, शांत जल में चाल 12 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। अब डाउन स्ट्रीम में जब वो नाव चला रहा होगा, ठीक है, यानी डाउन स्ट्रीम का मतलब नीचे की तरफ नाव चला रहा है, ठीक है। अब नाव जो चल रही है 12 किलोमीटर पर आवर की गति से चल रही है, ठीक है, और धारा जो है उसे धकेल रही है नीचे की तरफ, उसकी कितनी चाल है हमें मालूम नहीं है, ठीक है, परंतु उस टाइम में स्पीड बढ़कर कितनी हो जाती है, 19 किलोमीटर पर आवर, 19 किलोमीटर पर आवर हो जाती है। तो कितनी धा, धारा कितनी, कितने किलोमीटर पर आवर की गति से उसे धकेल रही है, ये आ जाता हमारा 7 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। 12 में 7 जमा किया जब तो 19 आया, इसका मतलब धारा की जो चाल है वो है बेटा 7 किलोमीटर पर आवर। जब अपस्ट्रीम में जाएगा तो 12 किलोमीटर पर आवर की गति से बोट ऊपर की तरफ जाएगी और 7 किलोमीटर पर आवर की गति से धारा उसे नीचे धकेलेगी, तो स्पीड निकल कर क्या आएगी, 5 किलोमीटर पर आवर।